Hello everyone, welcome to my channel skin care tips for winter. यूँ तो स्किन को साल भर केयर की ज़रूरत होती है, लेकिन विंटर सीजन में यूँ ज़रूरत कई गुना बढ़ जाती है। इस मौसम में ऐसे करें अपनी रूखी त्वचा का देखभाल। तो उससे पहले नए हैं मेरे चैनल पर तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जो भी मैं वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो सर्दियों के मौसम अब शुरू होने चला है, तो अभी से ही अपनी स्किन का केयर करना भी बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए हम लेंगे थोड़ा सा नारियल तेल, जितना कि आप अपने चेहरे और गले पर लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच नारियल तेल लिया है और इसमें हम थोड़ा सा हल्दी मिला देंगे। इसे मिक्स करके चेहरे पर लगाएं और फिर इसे पंद्रह मिनट के लिए इसे लगा ही छोड़ दें। हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और ये स्किन को डैमेज होने से बचाते हैं। इसे रोज़ाना अप्लाई किया जा सकता है। तो सोने से पहले अपने चेहरे और गर्दन पर इसको अप्लाई कर सकते हैं। चेहरे पर लगाने से पहले आप चेहरे को साफ कर लें और लगाने के बाद 10 मिनट तक इसे लगे रहने दें। उसके बाद आप कॉटन कपड़े से इसको साफ कर लें और सुबह फिर जब आप सुबह फेस वाश भी कर सकते हैं या आप अपने चेहरे पर साबुन भी लगा सकते हैं। इस तरह से आप 10 दिन करेंगे तो आपके चेहरे में फ़र्क दिखने लगेगा। इसे लगाने से काले दाग धब्बे दूर हो जाएंगे और रूखी स्किन ठीक करने के लिए एक बेहतरीन मॉइस्चराइज़र भी है। हल्दी और नारियल तेल में एंटीसेप्टिक गुण होते हैं जो त्वचा में मौजूद बैक्टीरिया और सूजन को भी कम कर सकता है। अगर आप हल्दी और नारियल तेल के साथ में मिलाकर चेहरे पर लगाएंगे तो इससे त्वचा की कई समस्याएं दूर करने में मदद मिल सकती है। यह कॉम्बिनेशन कील मुहासों से भी छुटकारा दिलाएगा, चेहरे के दाग धब्बों को भी साफ करने में मदद करेगा, ड्राई स्किन से छुटकारा दिलाएगा और नेचुरल मॉइस्चराइजर करेगा। यह त्वचा को कोमल, शाइनिंग और ब्राइट बनाने में भी मदद करेगा। I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगेगी तो प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग हेल्दी रहें, खुश रहें। Thank you, bye.